Hello friends, welcome back to the channel. एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है graphic Skill में। यस जी हाँ दोस्तों, जहां पे आप सीखते हैं ग्राफिक्स डिजाइनिंग से रिलेटेड सारी बातें। जी हाँ, सो मेरा एक ही मोटिव है, सिर्फ और सिर्फ आपको एक अच्छा और बेहतर और कामयाब ग्राफिक्स डिजाइनर बनाना। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करते हैं mockup design के बारे में। तो बिना देर के हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले यह समझना है हमें कि mockup design, अगर हम mockup design की बात करें तो mockup design होता क्या है। सबसे पहले तो आप यह समझ लो कि mockup design क्या होता है, ठीक है। हम mockup design किसे कहते हैं, राइट। सो mockup design क्या होता है? mockup design का मतलब होता है कि अगर आप किसी भी चीज की एक अगर मॉकअप कर दें, अगर किसी भी design का अगर आप एक मॉकअप बना दें, एक प्रीसेट बना दें, तो कोई भी बंदा उसको एडिट करके बहुत ही जल्दी अपना कोई भी चीज वो उस design को अचीव कर सकता है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दिखाना चाहूंगा, तो चलिए मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूं पहले। जैसे एग्जांपल में ये है कि मैं यहां से एक फाइल ओपन करता हूं आपको। जैसे अगर मैं आपको दिखाऊं, सो सबसे पहले ये समझिए कि mockup design होता क्या है। जैसे एक चीज समझो तो mockup design करने के लिए, mockup design का मतलब होता है कि किसी भी एक शेप के अंदर, किसी भी एक design के अंदर हमें कोई चीज को आ, सेट करना। जैसे अभी देखो यहाँ पे अगर आप देखेंगे इस मैगजीन में, तो ये मैगजीन को देखते समय आपको लगेगा कि जी हाँ, ये बिल्कुल उसी तरीके से एकदम यहाँ पे देखो बनाया हुआ है। जैसे लग रहा है कि ये मैगजीन इसी जो ये design है इसी मैगजीन का है, लेकिन एक्चुअल में ये design इस मैगजीन का नहीं है। ये मैगजीन कुछ ऐसा है, ठीक है, जिसको हमने यहाँ पे बनाया हुआ है और इसको हमने ऐसे सेट किया है। तो mockup design अगर आप करके रखते हैं ना, तो आपको सिर्फ एक ही बार मेहनत करना है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा कि ये एक मैगजीन में ऐसा design लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पे आप कोई भी design बहुत ही आसानी से लगा सकते हो। सिर्फ आपको एक बार मेहनत करनी है बस, दोबारा आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं है। तो चलिए मैं यहाँ पे कुछ और लगा के आपको दिखाता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि हाँ ये आ, कैसे काम करता है, ये चीज आपको समझ में आ जानी चाहिए। तो चलिए मैं एकदम फटाफट से एक कोई चीज लेता हूं यहां से। ओके, सो अगर मान लो कि इसे हमें इसके अंदर डालना है तो हम कैसे डालेंगे? अगर सेम टू सेम अगर इसके अंदर इसको डालना है तो हम कैसे डालेंगे? तो आपको बहुत ज्यादा मेहनत करने पड़ सकते थे, लेकिन अभी आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमने ये मॉकअप बना रखा है। तो पहले मैं आपको दिखा रहा हूं कि इसको कैसे यूज करना है और फिर मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि मॉकअप बनाते कैसे हैं। तो ये देखिए यहाँ पे ये है ना हमारा, तो इस पे आप डबल क्लिक करो एंड ओके कर दो। ये देखो यहाँ पे आ गया। अभी क्या करो कि इसको उठाकर आप सिर्फ यहाँ पे ऐसे डाल दीजिए, डन। और डाल के आपको क्या करना है, इससे कर देना है क्लोज। जैसे ही आप इसको क्लोज करेंगे ना, आप यहाँ पे आकर चेक कीजिए और ये देखिए एकदम बाकायदा वो जो आपका design था इस मॉकअप पे बैठ चुका है, ठीक है। इस मॉकअप पे पूरा का पूरा वो design बैठ चुका है।
तो ये बहुत ही सिंपल है, आप यहाँ से ये काम कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अभी हम लोग बात करते हैं कि आखिर ये mockup design करते कैसे हैं, ये mockup design करने के लिए क्या करते हैं। चलिए मैं फटाफट आपको बताता हूँ कि mockup design के लिए हम क्या-क्या करते हैं। तो मैं सारा चीज को पहले डिलीट कर देता हूं और डिलीट कर दिया, और हमारे पास यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक डॉक्यूमेंट है, एक इमेज दिख रहा है, तो मैं इसको फटाफट सेव कर लेता हूं थोड़ा, ठीक है। मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूं ऐसे करके, और अब मुझे यहाँ पे उन चीजों को लगानी है, तो मैं इसको भी डिलीट कर देता हूं और मुझे जो यहाँ पे लगाना है वो हम लेकर आ जाते हैं, जो चीज हमें यहाँ पे हम लगाना चाहते हैं। सो आइए यहाँ पे, और इसको हम यहाँ पे उठा लेते हैं, ठीक है। ये design हमने कैसे बनाया है इसकी पूरी डिटेल्स हमने ऑलरेडी रिकॉर्ड करके रखी हुई है। सो आप, आप, आप हमारे चैनल पे भी जाकर इसको देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वहां पे आपको ये मिल जाएगा। तो अभी सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ पे मुझे इस design को, ये design जो है यहाँ पे कुछ ऐसा सेट करना है कि ये mockup बन जाए और हमें कोई प्रॉब्लम ना हो, बाद में भी हम इसको आसानी से इस पे काम कर सके। कैसे करना है ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले एक न्यू पेज लेना है ए फोर का। ए फोर का एक नया पेज लेना है आपको, ठीक है। ए फोर का एक नया पेज ले लिया और पेज लेने के बाद आपको क्या करना है कि इसमें कोई भी एक कलर भर दीजिए, जस्ट फॉर द इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे कोई भी कलर भर दीजिए। ये ए फोर का है तो इसको हम उठा के कहाँ ले जाएंगे, यहां ले जाएंगे। ये देखिए यहाँ पे ऐसे आ गया। अब आपको क्या करना है, अब आपको करना है इसको कंट्रोल टी, लेकिन बिफोर यूज कंट्रोल टी, आपको कंट्रोल टी यूज करने से पहले क्या करना है कि इस लेयर पे राइट क्लिक करना है और आपको कर देना है convert to smart object. So convert to smart object कर दिया। अब हम इसको करेंगे कंट्रोल टी, ठीक है, एंड then हम इसको राइट क्लिक करेंगे और यहां से यूज करेंगे डिस्टॉर्ट, और इस डिस्टॉर्ट को यहां ले जाएंगे और इसे आप लेके चले जाओ यहां, और इसे लेके चले जाओ आप यहां, और इसे आप रख दो यहां। ये देखिए यहां पे। लेकिन अभी आप देखेंगे तो आप, आप खुद भी सोच सकते हैं कि ये तो यहाँ पे बिल्कुल भी ऐसा नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे ऐसा पेज का है, तो अभी हम क्या करें। सो, मैंने अभी यहाँ पे क्या किया, डिस्टॉर्ट करके से, सेट कर दिया, लेकिन अभी मुझे यहाँ पे देखो ये पेज ऐसा चाहिए मुझे, ऐसा। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे जाना है, ये सिंबल पे क्लिक करना है, and then you can easily you can just set it like this. Set हो गया यहाँ पे। अभी यहाँ पे भी सेट कर लीजिए, जैसा बुक का रहता है वैसा ही आपको यहाँ पे भी करना होगा। तो मैंने यहाँ पे भी ऐसे कर लिया। तो ये एकदम बुक का पेज जैसा ये अभी सेट हो गया है। डन। अब इसको भी थोड़ा सा नीचे की ओर ले लेते हैं, हल्का सा ऐसे रखिए। डन, ये हो गया सेट। लेकिन अभी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक डार्कनेस होनी चाहिए, वो डार्क वैल्यू नहीं होगा तो ये लगेगा नहीं कि वो चीजें अंदर गई हुई हैं। अभी क्या लगेगा आपको कि ये बस ऐसे ही दिख रहा है। तो हमें क्या करना है कि एक नया लेयर लेना है, यहां से एक नया लेयर लीजिए और इसको कंट्रोल प्रेस करके इसे सिलेक्ट कर लीजिए and then go to gradient और यहां पे जाइए आप बेसिक में और यहां पर आकर यहां से ऐसे ग्रेडियंट फिल कर दीजिए कुछ ऐसा। अभी क्या आना है, ये तो हमारा व्हाइट है एंड ये ब्लैक है। तो जैसा कि आपको पता है कि व्हाइट को ब्लेंड करने के लिए अपने मल्टीप्लाई ब्लेंडिंग मोड का इस्तेमाल करते हैं। तो ये देखिए मैंने मल्टीप्लाई यहां से यूज कर लिया, ठीक है, मल्टीप्लाई यूज कर लिया एंड दैट्स इट। ये देखो अभी ये बुक जैसा दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे बहुत डार्क दिख रहा है, तो उसको मैं सॉल्यूशन कर लूंगा। लेकिन सबसे पहले ये समझिए कि इसमें इमेज को कैसे यूज करना है और मैंने ये डार्क वाला जो दिया है वो क्यों दिया है, ये दोनों चीज को समझिए। तो इसके अंदर अभी इमेज को सिर्फ यूज करना है आपको and this is my place holder. मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूंगा और इसको एक कलर दे दूंगा, रेड कलर। तो इससे क्या पता चलेगा कि ये मेरा सपोज प्लेस होल्डर है। अभी इसके अंदर कोई चीज डालना कैसे है, तो आपको डबल क्लिक करना है इसके अंदर, तो ऐसा एक पेज खुल जाएगा, वही पेज, एंड देन आपको अपनी मैगजीन उठानी है और यहाँ पे ले जाकर डाल देनी है। बस डाल दिया। डालने के बाद आपको क्या करना है, इसे क्लोज कर देना है एंड सेव। ये पूछा सेव करना चाहते हो, जी हाँ बिल्कुल सेव करना है। अगर आप सेव नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। यस पे क्लिक कर दीजिए, दैट्स इट। अभी आकर यहाँ पे देखिए आपका मैगजीन यहाँ पे सेट हो गया। लेकिन प्रॉब्लम क्या हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है कि ये लग नहीं रहा है कि पेज ऐसे मुड़ा हुआ है, तो इसीलिए मैंने इसका इस्तेमाल किया था। लेकिन ये बहुत डार्क है, so what you can do, just reduce the opacity, see. और अभी देखिए ये पूरी तरीके से लगेगा आपको कि जी हाँ बिल्कुल यहां पे इस तरीके से ये हो चुका है, मतलब ये मुड़ता हुआ दिखेगा आपको। अभी ये थोड़ा ज्यादा डार्क अगर लगे तो यहां से एक मास्किंग लीजिए और यहां से आप ऐसे ब्रश लेके थोड़ा सा इसको ऐसे रिफाइन कर दीजिए, क्योंकि इधर ही डार्क होना चाहिए, दैट्स इट। तो इस तरीके से आप यहां पे कोई भी चीज बना सकते हैं। अभी देखो यहां पे मजेदार चीज क्या होगा कि अगर मैं यहां पे, अगर मुझे सपोज इसके अंदर, ये इसके अंदर अगर कोई और चीज डालनी है तो चलिए मैं एक और कोई चीज ओपन कर लेता हूं, फटाफट ओपन कर लेता हूं कोई एक चीज, जैसे ये वाला डिजाइन। अगर मुझे इसको भी इसके अंदर डालना है तो आपको क्या करना है, सिर्फ double click on this compose layer, जो कि आपका कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट था, एंड बस आपको इसको उठाना है और उठाकर यहां पे डाल देना है।
अभी देखिए ये छोटा है तो आप इसको बड़ा कर दीजिए, ऐसे सेट कर दीजिए, दैट्स इट। और आपको क्या करना है, यहां से कर देना है बंद एंड सेव। जैसे ही सेव करेंगे आप अपने पेज पर आकर देखेंगे, ये देखिए ऑटोमेटिकली यहां पे ये अपडेट हो चुका है। तो इस तरीके से हमें mockup design करना होता है। mockup design के और भी मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दिखाता हूं जो, अ, अ, वीडियो एल्बम यानी कि जो, अ, कैनवरा एल्बम वगैरह में जिनका इस्तेमाल बहुत ज्यादा होता है। तो चलिए मैं एक और एग्जांपल आपको दिखाता हूं फटाफट। तो जैसे मान लो कि यहां पे मैंने एक ऐसा कुछ ले रखा है gradient, and now I am taking a box which is a rounded rectangle. Box मैंने ऐसे ले लिया, ठीक है। अभी ये बॉक्स मेरा बन चुका है। अभी मैं चाहता हूं कि इसको थोड़ा सा पर्सपेक्टिव में रखूं, थोड़ा थ्री डी जैसा दिखे। तो मुझे क्या करना होगा, मुझे करना है, लेकिन जो भी आप करेंगे इसमें जो भी आप चेंजेस करेंगे उसको सबसे पहले आप यहां पे राइट क्लिक करके इसको कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करिएगा। ये बिल्कुल नहीं भूलना है। अगर आपने यहां पे कोई चेंजेस कर दिया and then convert to smart object करेंगे तो वो प्रॉब्लम हो जाएगा, फिर आपको वहां पे वैसा रिजल्ट नहीं मिलेगा जैसा आप चाहते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, convert to smart object, then press control T, right click and perspective, and just I will make it like this, थोड़ा सा टेढ़ा दिखेगा। ओके, सो ये डन हो गया है। एंड देन हमें क्या करना है, देन हमें करना है कि इसका एक शैडो भी बनाना है। मुझे इसका एक नीचे में शैडो भी दिखना चाहिए। सो मैं क्या करने वाला हूं कि मैं इसी को कॉपी किया यहाँ पे, ठीक है, लेकिन उसके पहले आप कंट्रोल जे कीजिए एंड कंट्रोल टी कीजिए एंड राइट क्लिक करो, इसको कर दो फ्लिप वर्टिकल। सो ये वर्टिकली तो हो चुका है। अब इसको आप ले आओ यहां पे, यहां ले आओ एंड राइट क्लिक करके इसको करो डिस्टॉर्ट, और अभी इसको यहां पे सेट करो ताकि वो लगे कि, ताकि वो लगना चाहिए कि हाँ वो हमारा सच में वहां पे कोई शैडो बन रहा है। तो कुछ इस तरीके से मैंने इसकी सेटिंग कर दी, ये देखिए हो गया। लेकिन ये अभी रिफ्लेक्शन जैसा बिल्कुल नहीं दिख रहा है। तो आपको क्या करना है, आपको इसको सिलेक्ट करना है एंड यहां पे आप कर दीजिए this is your place holder, तो right click and red, and इसको आप नाम दे दीजिए। रीनेमिंग करना जरूर, ये कभी आप भूलिएगा नहीं, रीनेम आपको जरूर करना है। रिफ्लेक्शन मैंने दे दिया इसका नाम, और मैं यहां पे जाऊंगा, एक मास्क लूंगा और ग्रेडियंट लेकर मैं थोड़ा सा इसको इस तरीके से कर दूंगा। ये देखो अभी आपको बिल्कुल दिख रहा होगा कि ये इसी का रिफ्लेक्शन है नीचे में, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा ऐसे कर देता हूं, ये देखिए। अब मजेदार चीज ये है कि अब आपको यहां पे इमेज डालने के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, आप सिर्फ इसमें इमेज डालेंगे, इसमें ऑटोमेटिकली आपकी इमेज ऑटोमेटिकली इसके अंदर आ जाएगी। कैसे आएगी चलिए मैं आपको दिखाता हूं। तो सबसे पहले आपको इस पे क्लिक करना है, convert to smart object, double click करेंगे, ये देखिए यहाँ पे खुल गया। अब आपको क्या करना है, आपको इमेज लेकर आना है। तो जो भी इमेज आपको डालना है वो डाल दीजिए। तो जैसे सपोज मान लो कि मैं यहां पर कोई एक इमेज ले लेता हूं फिलहाल के लिए। सो मैंने ये वाला इमेज ले लिया एंड इसको मैं यहाँ पे लाके डाल दूंगा। अभी जब यहाँ पे लाके डालूंगा तो आप एक चीज देखेंगे कि ये यहाँ पे तो आ गया है, लेकिन ये देखो इसके जो राउंडेड रैंक है ना, इसके जो रेक्टेंगल है वो राउंडेड है। अगर मैं इसको ऐसे छोड़ दूंगा तो वो पूरा का पूरा कवर कर जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्लिपिंग मास्क यूज करनी है। क्लिपिंग मास्क कैसे यूज करते हैं, उसका शॉर्टकट है ऑल्ट प्रेस करना है। ऑल्ट प्रेस करके इन दोनों लेयर के बीच में क्लिप कर देना है। ये देखिए अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ये क्लिप मास्क हो चुका है, ठीक है। सो क्लिपिंग मास्क का इस्तेमाल करते हैं हम किसी भी शेप के अंदर कोई इमेज को डालने के लिए। अभी मुझे क्या करना है, अभी बस आप इसको बंद कर दीजिए, सेव कर दीजिए एंड अभी आप रिजल्ट अगर देखोगे तो आपको समझ में आएगा। सी यहाँ पे आप देखिए आपका इमेज इजीली इसके अंदर लग चुका है और इसका रिफ्लेक्शन भी बहुत बेहतरीन रिफ्लेक्शन यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। तो इस तरीके से हम कोई भी रिफ्लेक्शंस क्रिएट कर सकते हैं एंड किसी भी चीज का हम mockup design कर सकते हैं। इवन अगर आप mockup design करते हैं तो mockup design करके एक आदमी महीने का 10 से 15 हजार घर बैठ के कमा सकता है। It's a very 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 simple thing, क्योंकि क्या करते हैं अभी के लोग मॉकअप खरीदते हैं, तो आपका काम है mockup design करना। अगर आप mockup design करेंगे, अगर आप उसको ऑनलाइन सेल करेंगे, definitely you can earn like ten thousand और fifteen thousand in a month. It's a very very simple and very smart work. So इस तरीके से हम लोग mockup design करेंगे और mockup design करके हम इसको चाहे तो सेल कर सकते हैं और अपने फ्यूचर वर्क के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, mockup design में रखते हैं बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको mockup design करना समझ में आया होगा। आगे चल के मैं आपको प्रोडक्ट से रिलेटेड और, अ, कुछ लाइक चिप्स एंड, अ, जो लेस के पैकेट्स वगैरह होते हैं, इन पे भी मैं आपको mockup design करना सिखाऊंगा। तो बने रहिएगा वीडियो में, देखते रहिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड प्यारा सा एक कमेंट लिख दीजिएगा हमारे लिए। तो चलिए मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and most important keep learning.